सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असाने से दोस्तो अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से स्टड़ी करने के लिए हमारा पेड़ कोर्स भी जोईन कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टड़ी नोर्स देते हैं, ठेटिकल वीडियो देते हैं, इसके साथ साथ 2012 से लेके दिसमर 2019 तक ओल्ड एर कोशन पेपर देते हैं, विद टोपिक वाइज कोशन, जैसे कि आज तक रिसर्च के कोशन आ चुके हैं, वो हमने अलग करके हैं, टीचिंग के कोशन अलग करके हैं, कम्निकेशन के अलग करके हैं, इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो कोशन हैं, आप आपको अलग-अलग किये हुए मिलेंगे, इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के लाइव मोक टेस्ट देते हैं, दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोशन जोइन करना है, तो जल्दी से जल्दी हमें इस वाटसब नंबर पे कॉन्टेक्ट कीजिए, चली द अबकी है, कई लोग एक सभा Alm Bуем वैट के भी बात सित कर सकते हैं, तो इस तरीके से बहुत से टाइप हो सकते हैं, तो यहां पे हम सबसे पहले देखते हैं दोस्तों, जो संख्या है, लोगों के संख्या की अधार करने परिकार की निट्रा पर्सーナल कमंदीैन कृता होता है, तीक है, और उसके बाद में, Group Commission, उसके बाद में मास्वन d懂 काम हिएं, संख्या के अधारपन है अब दीखे, सबसे पहला है हमारा अन्तव व्यक्तिगत संचार यानि की Intrapersonal, यह चीज आप ध्यान के रिखे न दोस्तों, यहां पर इंटrapersonal दिया है ना कि क्या कहलाता है इंटरा परसेनल कमिंुकेशन कहलाता ह। यहाँ पर फज सकते हैं इसमें पूरी जानकर भी हुए है याईनि की जब व्यक्ति खुद से संचार करते हैं यानि की अगरां लेते तो उसे हम क्या कहते हैं इंट्रापर्सनल कम्यूकेशन कहते हैं और आगे देखते दोस्तों यहां पर आप इसकी विश्यस्ताई भी पढ़ सकते हैं और आगे आते हैं दोस्तों हमारे पास अंत्रव्यक्तिकत संचार यानिकि interpersonal communication अब देखिए interpersonal communication में क्या होता कि इसके अंदर दो या दो से अधिक लोग हो सकते हैं, दो तीन लोग हो सकते हैं, जिसके अंदर हम बादसित करें, इसमें यानि कि हम खुद नहीं होते हैं, अगला व्यक्ति हो सकते हैं, दो हो सकते हैं, तीन व्यक्ति हो सकते हैं, जब दो लोग आपस में भावना विचारों का अधान परता तो उसे अंत्रव्यक्तिक संचार करता है यह हैं आमने सामने होता है यह दो तरफा two-way communication होता है दोस्तों यह आपको ध्यान में रखना जरूरी है कि interpersonal communication क्या होता है यह कभी भी संकेत सवरभाव सब्द इतियादी के दोरा किया जाता है और इसमें भी काफी तरह की बाते हैं वो आप पढ़ सकते हैं बिल्कुल असान है दोस्तों इसमें कोई इतनी दिक्कत वाली बात नहीं है आप पढ़ना और वैसे भी आपको साहिद समझ में आ रहा होगा जिस तरीकी से मैं समझा रहा हूँ और यहां पर देखी इसके अंदर आप देख सकते हैं क क्या बात है कैसे है और किस तरह से वो सारे चीज़ें हम पूछ सकते हैं तो इसमें काफी तरह की विशेष्टा दिवी आप सभी पढ़ लेना क्यूंकि दोस्तों मैं अगर सभी चीज़ें आपको पढ़के बताने लग गया तो यह वीडियो बहुत ज्याता लंबी बन है तो यानि कि एक ग्रूप में मिलकर जब हम बात करें तो उससे हम क्या कहते हैं ग्रूप कम्यूकेशन कहते हैं जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है ग्रूप अब देखिए यहां पे आपको ध्यान में रखना की ज़रू तक ही ग्रूप के अंदर 500 लोग नहीं हो सकते कि सभी अपनी इच्छावे सामर्थ के इंसार सहीव करते हैं अब जिसको जितनी बोल्ड है कि इच्छा वो उतना बोल सकता है कोई किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं होती सदस्यों के बीच सामान रूप से विच्यार भावनाओं का अधान परदान होता है संचारक और प् हमारी जो समस्य उस पर जल्द से जल्द समाधान होने की संभावना बनी रहती है और आगे दोस्तों हमारे पास जन संचार यानि कि मास कमनीकेशन अब देखें मास कमनीकेशन दो सब्दो से मिलकर बना हो है जन पलस में संचार जन का अर्थ होता है भीड़ यानि कि बहुत ज्यादा लोगों के क्राउड जो होते उसे हम क्या कहते हैं जन कहते हैं भीड कहते हैं समु संचार का विरत रूप है जन संचार अब देखें जो समु संचार होता है उसका जो बड़ा लेवल होता है उसे हम कहते हैं जन संचार कहते हैं यानि कि मास कमनीकेशन कहते हैं अब मात सुने रहे तो वह क्या हो ग्या हो गया तैकें अब दिख्यें पिते हैं उसके इस पर बेड़े उसकी हुए जरू इने एक सभी के सभी लोग और जैसे कि वो हमारा ग्रूप कम्निकेशन होता है, ग्रूप कम्निकेशन के अंदर सभी लोग 10-15 लोग एकठे बैठते हैं, लेकिन मास कम्निकेशन के अदर एकठे नहीं बैठते हैं, अब यहाँ पे जन संचार की कुछ भी सेस्ताई भी हम देख लेते हैं, विशाल प्रापको के लिए संदेश समान रूप से कुला रहता है, यानि कि जो हम एक व्यक्ति को संदेश दे रहे हैं, वही संदेश हजारों लोगों के साथ हम एक साथ पहुंचा सकते हैं, संदेश माध्यम के मदद से संदेश का संप्रेशन किया जाता है, अब देखिए इसमें क इसमें और भी काफी तरफी बात है वह आपको पढ़ सकते हैं आगे हैं हमारे पास दोस्तों चैनल के अधार पर अब देखिए मीडियम जो है उसके अधार पर किस तरह का संचार हो सकता है उसके टाइप की बात करते है एक होता साब्दिक एक होता ऐसाब्दिक है यह जो सब्द से ही पता चल रहा है कि जिसके अंदर सब्दों का यूज किया गया हूए यानि कि वर्वल कम्यूकेशन सब्दों का यूज करके कोई हम कम्यूकेशन करते तो उसे हम कहते हैं वर्वल कम्यूकेशन यानि कि साब्दिक संचार कहते हैं अब देखिए साब्दिक संचार क उसके लिए बहुत मुश्किल है वो चीज और इसी तरीके से अगर हम किसी दूसरी कंट्री में चले जाए वहां के हमें भासा नहीं आती तो हमारे लिए वर्वल कम्निकेशन करना मुश्किल हो सकता है इसलिए इसे थोड़ा जटिल कहा गया है तो यही चीज आप ध्यान में रखना की इन में से पूसरते की कौन सा जटिल कमनिकेशन है वर्वल यह नोण वर्वल अब नोण वर्वल क्या होता है नोण वर्वल के इंदर हम किसी को इसारा करके समझा सकते हैं ठीक है और इसके अंदर देखते है दोस्तों की साब्दिक संचार के अंदर मुख्य अच्छा हम लगाते हैं वो बोल सकता है कि पापा मेरे को ये चीज़ चाहिए वो चीज़ चाहिए और कभीता भी सुना सकता है लेकिन क्या है कि वो लिख नहीं सकता है वो बोल सकता है बोलने को पता नहीं क्या-क्या बोलते हैं लेकिन लिख नहीं सकता तो इस तरीके से जो म बढ़े बुजूर्ग देखें वो लोग सिक्सित नहीं हैं लेकिन फिर भी वो सब्दों का यूज़ करके बहुत अच्छे से कम्निकेशन कर लेते हैं अब देखिए एक मिनिट रुकिए इसके अंदर क्या है और चीजे मापको बताऊं कि संचार की इस प्रक्रिया दवरा संतारक एवंपरापत की मनदेश सावाद स्थापित होता है और इसी क्या कहा गया है दोस्तों मोखिक सब्दों दोवरा पारस्पिरिक्ट से संचार संदे सवहान की सर्वस्ष्ड कला है अब ये देखिए जो बौल की संचार किया जाता है इससे बहुत अच्छा संचार होत अच्छा है और हम उसके बोलने के दवारा ही काफिक प्रवावित हो जाकते हैं चाहिए वो पढ़ा लिखाओ से अंपढ़ हो ठीक है और आगे देखते दोस्तों मोखिक संचार के माध्यम क्या क्या हो सकते क्या क्या मीडियम हो सकते अब देखें वारतालाप यानिक एक द हो गया सम्मिलन हो गया है इन सभी में हम सब्दों का यूज़ करके लोगों को प्रवावित कर सकते हैं अब देखें मोखिक संचार की विशेष्था क्या क्या है कम समय में अधिक लोगों के साथ सम्वाद संभो अब देखिए हम एक जगया पर बैठे हुए हैं और वहां प क्या होता कि बोलने से बहुत अच्छे से समझ में आ सकता है तुरूटिया होने की कम संभावना अब जब हम बोलते हैं तो इसमें गलतिया होने की बहुत कम संभावना होते है समय की बचत अब हम बोल के बहुत कम समय में बहुत अच्छी बात बता सकते हैं तो यहां पर आप काफी तरह की बाते हैं वो चीज़े यहां पर देख सकते हैं और प्रापक से की बात चल रही है यहां पर सब्द बोल के भी हो सकते हैं और लिखित भी हो सकते हैं अब यहां पर हम बात करते हैं कि यह देखें मोखिक संचार में यह तो जैसे हमने पहले मोखिक की बात की अब हम बात करें लिखित संचार अब देखें मोखिक संचार से संदेश संप्रेश किसी को मैसेज टाइप करके यारी मेल टाइप करके यारी कि टाइपिंग करके लिखित में किसी दूसरी को संदेश देना क्या कहलता यारी लिखित को सकते हैं समाचार बुलिटेन फोसकते हैं बुक्स वगईद्हा हो सकती है तो काफे चीज़े इसके इंदर आ सकती है और अफ संचार की विशे जैसे बहुत सारी बाते चलते हैं ना कि मैंने उस दिन तेरे को ये बात कही थी तू आज जूठ बोल रहा है इस तरीके से हम यानि की कोई बात कह देते हैं कहने से उसका प्रूफ नहीं होता लेकिन जब हम किसी को लिखित में कोई चीज देते हैं तो वो प्रूफ ज्यादा म होते हैं ताकि उनको एक पर आगे कोई एविडेंस के रूप में यूज किया जा सके ठीक है सबूत के रूप में भविश्य में साक्षे और संदर्वों के रूप में प्रस्तूति करण संभवा है अब देखिए लिखित संचार हम सालों तक रख सकते हैं लेकिन अगर हमने क हजारों सालों तक नहीं रख सकते हैं लेकिन लिखिवी बात है अगर हमने कोई पुष्टक रख दी तो वह हजारों सालों तक रख सकते हैं संचारक और प्रापक की एक साथ मोजुद की संभव यानि कि जरूरी नहीं है यानि कि जिसे हम मैसिज भेज रहे वह जरूरी नही तो ये कुछ-कुछ इसकी विशेशता है दोस्तों और आगे आते हैं दोस्तों हमारे पास non-verbal communication यानि कि अब बात आती है ऐसाब्दिक संचार यानि कि जिसमें सब्दों का यूज ना करे उसे हम कहते हैं ऐसाब्दिक संचार यानि कि non-verbal communication अब देखें संचार केवल नहीं विल्कि ऐसाब्दिक भी होता है वही बात आते हैं कि जो हम communication करते हैं वह ऐसी बात नहीं है कि केवल और केवल सब्दों के दवारा किया जाता है नहीं वह हम हाओ भाओ आवाज के उतार चड़ाओ से भी कर सकते हैं जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताए था कि छोट सा बच्चा होता है तो वो रो के अपने फिलिंग बता देता है कि मेरे को भूक लगी है या क्या लगा है या मेरे को चोट लगी है तो उसके उसके बाद उसके पास सब्द नहीं होते हैं उसके बाद क्या होती है फिलिंग होते हैं हाओ भाओ होते हैं ठीक है अब देखिए आवाज का उतार चड़ाओ, सरीर की मुद्रा, यानि कि जो व्यक्ति बोल नहीं सकते, तो वो क्या करते हैं कि हाथों का इसारा करके अपनी बात समझाते, तो उचे हम क्या कहते हैं, ए साब्दिक संचार कहते हैं, और यहाँ पर यह देख सकते हैं कि संचार के विशे सगे, मह सेस और साथ परतिसत सब्दों में यूज करता है, यहाँ पर यह देख सकते हैं, वैसे इतनी ज्यादा इंपोर्टेंट नहीं है, अब देखे, ऐसा आप दिक संचार के प्रमुख माध्यम कौन कौन से हो सकते हैं, अब सबसे पहला आता है दोस्तों सारेविक मुद्रा, या बहुत ज्यादा इफेक्टिव हो जाता है, और आगे दोस्तों वेस भूशा, अब देखे, वेस भूशा यानि कि हमारे पहनने का लहज़ा जो है, जो हम वेस भूशा पहनते, उससे हमें पता चल जाता कि यह जो व्यक्ति है, कहां का रहने वाला है, उससे काफी हद तक हम क कहे सकते कि उसका कम्यूकेशन हो सकता है, और आगे हम देखते दोस्तों सपर्षी, यानि कि टच के दवरा, अब देखिए, जो हमारा दोस्त होगा, उससे हम कैसे बात करेंगे, कैसे मिलेंगे, और एक अजनवी होगा, तो उसको हम किस तरीके से पकड़ेंगे, उसकी बाह क हो, उसके हाथ को, और जो हमारा दोस्त होगा, उसको हम अलग तरीके से पकड़ेंगे, तो यानि कि टच के दवरा भी हमें पता चलता है, कि जो अगला दोस्त हो हमारा मित्र है, या अंजान है, या क्या है, तो उससे क्या होता है, कि कम्यूकेशन स्थापित होता है, और अब देखिए वही बात आ रही है कि जो हमारा मित्र होगा मित्र से हम बहुत अच्छे से मिलेंगे तो उससे हमें क्या पता चलेगा कि यह दोनों काफी एक दूसरे को जानते हैं यानि कि कम्यूकेशन हो गया प्रोक्सिमिटी यानि कि निकरता जिस व्यक्ति के हम ज्यादा न अब यह देखिए इसमें से कोशन पहले आ चुके दोस्तों एक से दो बार कोशन आ चुके यह आप ध्यान में रख लेना यह गैर मौके कि या गैर साब्दिक संचार का ही एक रूप माना जाता है इसको संचार के संदर्भ में सारेवी के गति वीडियो के अध्यान के में प्रभासित कर सकते हैं अब देखिए इसके अंदर कई लेकि चीजे आती हैं देखिए कि एक तो बोडी लैंग्विज आ गया एक साइन लैंग्विज आगया साइन यानि की हमwang को इसारा करके बता रहे हैं हम्हें पैरा लेंग्विज आ गया सपस्यानिकITच आगिया आ आँखों का उप्योब करते हैं तो उन सभी चीजों को यानि कि जिसके अंदर बोडी लेंग्वेज का यूज हो तो उसे हम क्या कहते हैं काइने सिज language कहे सकते हैं और आगे दोस्तों हमारे पास meta language यानि कि meta संचार, meta communication इसमें क्या होता है प्राइ हम जो कहते हैं और जो अर्थगराईता तक पहुंचता है उसमें कुछ अंतर रहता ही है अब देखे जो बात हम समझाना चाह रहे हैं जरूरी नहीं है कि अगले के पास वही बात पहुंची और हो सकता है वो उसमें कुछ misunderstanding होगी हो वो कुछ गलत तरीके से उसने बात को ले लिया हो कुछ गलत मतलब निकाल लिया हो सभी ऐसाब्दिक संकेत जैसे बात कहने का लहजा चहरे की अभिव्यक्ति आदी अर्थ को वांचित सतर से अच्छे ढंग से भी पहुंच सकते हैं और बूरे ढंग से भी अब ये बात सही है दोस्तों देखे हम कोई communication कर रहे कोई बात बता रहे और उसके अंदर अगर हमारा चहरा जो है थोड़ा गुस्से में है ठीक है तो अगला सोचेगा कि नहीं ये मेरे को बात बताना नहीं चाहरा है इसकी तो मजबूर है यानि कि उसको एक गलत communication गया है तो जो चहरे के हाव भाव है ये सारे चीजे ये वैवधान डाल सकते हैं हमारे communication के अंदर ठीक है तो मैटा सब्द को हम एक मिनट मैटा सब्द को हम सूचना प्रोदयोगी की प्रयोग में भी एक उपसरत की तरह उपयोग करते हैं जिसका अर्थ है अंतरहिन परिभासा या वीवरेन यानि कि आंत्रिक जो होता है internal communication होता है उसे हम क्या कहते हैं मैटा communication कहते हैं जिस वो गलत हो सकता है और आगे दोस्तों आगे हमारे पास paralinguistic इसके अंदर क्या होता है दोस्तों कि जब हम बोलते हैं तो बोलने में अगर आवाज को कम कर दे ज्यादा कर दे तेज देज बोलने लगे तो उनसे भी हमारा यह पता चलता कि जो व्यक्ति हैं वो किस सवभाव का व्यक्ति है अगर हम बहुत आराम से बात करें तो पता चलेगा कि जो व्यक्ति है वो बहुत थंडे सभाव का है और अगर जल्दी-जल्दी बात करें तो उससे क्या होगा कि हमारा व्यक्ति तव अलग तरीके से नजर आएगा यानकि जब हम communication कर रहे तो उसके अंदर सवर का उतार चदाऊ जो होता है उसे हम क्या कहता है पैर लोगोस्टिक संचार कहता है communication और आगे आता है दोस्तों oculus ॐक्यूं लीसिज के अंदर क्या होता है दोस्तों संचार में नेतर पल्कों का प्रयोग करना अब देखी जब हम communication करते तो अपनी आखों का भी उपयोग करते हैं तो उसके दवारा आखों के दवारा जो कम्मिकेशन किया जाता है उसे हम कहते हैं और आगे दोस्तों अब देखें प्रोक्षिमिस का मतलब मैं बदाता हूँ सथान का उपयोग यह दि कोई व्यक्ति परधान मंतरी के निकट वाले क पिरशी पर बैठा हो तो उसका क्या अभिपराय है अब देखें सथान से अभिपराय मैं बदाता हूँ कि अगर कोई बहुत बड़ा व्यक्ति है तो उसके पास कौन बैठ सकता है या तो उनके पहचान का अदमी बैठ सकता है अब बिल्कुल जो नॉर्मल इंसान है वो उन में उन दोनों के संबंद के बारे में पता चलता है तो इसे हम क्या कहते है प्रोक्सिमिस कम्यूकेशन कहते है आगे दोस्तों है अब हैप्टिक्स होता है जो टच के दवारा जो कम्यूकेशन होता है उसे हम कहते है अब इसके बारे में मैंने आपको पहले बताए कि जैसे क बच्चे होते हैं चोटे चोटे बच्चे कई लोग उनको गलत नजर से देखते हैं गलत किसे टच करते हैं तो उससे बच्चे को एकदम पता चल जाता है कि ये जो व्यक्ति मेरे को टच कर रहा है किस सभाव से ये टच कर रहा है और हमें भी पता चल जाता है तो इसी हम क्या खकालशार के अंदर किसी वस्तु की तरफ इशारा करके कहते हैं कि वो देख वो चीज़ उस जैसी यानि कि किसी वस्तु की तरफ इसारा करके कोई कमज्टिशन किया जाए तो उस् False आगे दोस्तों हमारे पास Cronymics Chronomics के अंदर क्या होता है दोस्तों समय का प्रयोग किस समय क्या बात कहनी है अब देखी Chronomics के अंदर क्या होता है कि जब हम समय का यूज करें यानि कि क्या होता है कि कोई बात किस समय पे कहनी है ये कई लोगों के अंदर खासियत होते हैं उनको पता होता है कि कौन सी बात कब कहनी है कब नहीं कहनी और वो बहुत अच्छे तरीके से communication कर पाते हैं लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं कि बे मतलब के बे समय के बात कहें जाते तो वो उनके लिए problem साबित हो सकते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं क्रोनमिक्स communication कहते हैं और आगे दोस्तों all fair stick communication अब देखी गंद के दवारा जो communication किया जाता है जैसे सुगंद आ रही है तो उस जो communication होता है उसे हम कहते है और all fair stick communication कहा जाता है गंद महक आदि का प्रयोग यदि कोई इत्र यूज कर के आ रहा है यानि कि सेंट डाल के आ रहा है तो हम कहेंगे यह तो बड़ा फैसन वाला आदिम है भई और किसी में इसे गंद के दवारा जो या फिर महक के दवारा जो communication किया जाता है उसे कहते हैं अगला आता है दोस्तों हमारे पास गुष्ट्रिक अब देखे सवाद सवाद के दवारा अब जैसे कि कोई हमारे लिए भोजन बना के ले कि आ और वो सवादिष्ट है तो हम कहेंगे यार बहुत अच्छा खाना है और यह दो बहुत अच्छा इंसान इतना बड़िया खाना बना है यानि कि हमारी उसके बारे में एक राय बनगी एक communication स्थापित हो गया ठीक है तो यह दोस्तों यह जो 16 टाइम में से 14 टाइब के communication है इन में से एक question आने की बहुत ज्यादा संभावना है और अगर आप यह PDF लेना चाहे तो दोस्तों आप ले सकते हैं इसके लिए आप हमारा paid group जोइन कर सकते हैं उसका link हमने video description box में दिया हुआ है और आगे देख सकते हैं दोस्तों अब देखिए एस अब दिक्स जो संचार होता है उसके अंदर भी काफित रहे की विशेशता ही होती है अब देखिए इसमें से question आया था कि जब कहीं पर लडाई हो रही हो या कुछ हो रहा हो तो उसके अंदर हम विश्वास होगे किसे मानेंगे तो उसके अंदर हम जिसके चहरे के हाव भाव से हम पता कर सकते की कौन जोट बोल रहा है और कौन गलत बोल रहा हम कहते हैं कई वर हम अगले इंसान को देख के बता देते हैं हम बता सकते हैं यह जोट बोल रहा है इसका तो चहरा ही बता रहा है तो उस दोरान क्या होता कि ऐस आप दिक संचार काफी विश्वसन ये माना जाता है और इसमें और भी कई सारी बाते दिए दोस्तों वह आप पढ़ सकते हैं और आगे दोस्तों उद्धिश्य और सेली के अधार पर संचार का वर्गी करण अब देखिए उद्धिश्य के अधार पर formal communication होता है को और एक होता informal communication अब देखिए formal communication के अंदर क्या होता है जैसे की office वगरा में यूज किया जाता है और उसके अंदर नियम कानून होते हैं ठीक है तो उसे हम कहते हैं formal उपचारिक communication कहते हैं जैसे teacher और एक बच्चे के बीच में होता है और उनके अंदर क्या होता कि एक rule regulation और एक सब्भे तरीके से जो संचार किया जाता है उसे हम क्या कहते है formal communication कहते हैं अब देखे जैसे के एक छोटा करमचारी है वो अपने बोश से बात करेगा तो point to point बात करेगा फालतो की कोई बात नहीं करेगा तो उसे हम क्या कहेंगे formal communication कहेंगे ठीक है और आगे हम देखते दोस्तों कि इनके अंदर formal communication के काफी तरह के लाब है या पढ़ सकते दोस्तों अगर यह सारी चीज़े हम पढ़े ही तो हमारी जो वीडियो वो बहुत जादा लंबी हो जाए और आगे दोस्तों हमारे पास informal communication अब देखे informal communication के अंदर कोई rule regulation नहीं होता और कोई respect वगरा कुछ भी नहीं होता उसके अंदर हमारी मर्जी होते कि हमें किस तरह से communication करना है अब देखे जब जो दोस्तों आपस में बात कर रहे तो एक दूसरे को गाले भी निकाल सकते मजाक भी कर सकते कैसे भी बात कर सकते तो उसे हम क्या कहेंगे informal communication कहेंगे ठीक है और इसके अंदर भी काफी तरह की बाते हैं वो आप देख सकते हैं जैसे कि परिवार के बीच जो हम बात करते हैं वो informal होती इनके अंदर कोई ओपचारी के नियम वगरा कुछ भी नहीं होता और आगे देखते हैं कि आगे हमारे पास दिसा के अधार पर अब देखें दिसा के अधार पर किस तरह से communication होता हमारा एक होता वर्टिकल ठीक है और एक होता है horizontal वर्टिकल होता है उपर से लेके नीचे तक अब देखिए उपर से लेके नीचे तक कैसे होता है जैसे उपर बोस बैठा है उसे कोई नियम बनाना है और नियम बना कि उसे पूरी कंपनी में लागू करना तो बोस क्या करेगा अपने नीचे से नीचे जो व्यक्ति उसको बात बताएगा नीचे वाला फिर अपने नीचे से बताएगा और उससे नीचे वाला फिर उससे नीचे बताएगा यानि कि ऊपर से नीचे की तरफ जो संचार होता है उसे हम कह देरा होते हैं वह उपर से बनते हुए धीरे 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 नीचे आते हैं ठीक है यानिकि एक एक step करके चीज पहुंचाई जाते हैं और क्म्लिकेशन किया जाता है और horizontal अब देखे होुरी जेंटरल के इंदर क्या होता की इस तरीके से समानतर होता समानतर के अंदर क्या होता है कि इसके अंदर जैसे कि दो चपड़ासी है या फिर दो एक सेम लेवल की पोश्ट पे काम करने वाले व्यक्ति आपस में बात कर रहे हैं तो उसे हम क्या कहेंगे horizontal communication कहेंगे जैसे कि दो teacher बात कर रहे हैं या दो color के बात कर रहे हैं यानि कि अपनी position के अनुशारत दूसरे आदमी से बात करना वो क्या कहलाता है horizontal communication कहलाता है ठीक है और आगे दोस्तों तिरीक संचार, तिरीक संचार के अंदर जैसे कि तिरीक यानि की तिर्चा संचार, तिर्चा संचार के अंदर क्या होता है दोस्तों कि एक हो सकता है बोस डिरेक्टली जो निम्न सतर का यानि की जो एम्पलोई है उससे बात कर रहा है डिरेक्टली तो उसे हम क्या कहेंगे ति तो दोस्तो ये हमारे मुख्य रूप से communication के type है अब इसके अंदर एक और हमारा important type of communication बच गया दोस्तो वो इस note में मैं लिखना भोल गया लेकिन अभी मैं आपको बता देता हूँ वो हता है हमारा grapevine communication होता है अब देखी grapevine communication का मतलब क्या होता है तो इसी तरीके से हमारा communication होता है उसके अंदर क्या होता है कि जैसे कोई बात है ठीक है एक मिनट रुकिए देखी कोई बात है इस इनसान ने इस इनसान को वो बात बताई इस इनसान ने फिर इस इनसान को बता दी और इस इसी इनसान ने फिर इसको बता दी इसने फिर आगे बता दी इसने फिर ऐसे बता दी ऐसे बता दी यानि कि एक गुच्छे के रूप में communication होता हो न उसे हम क्या कहते करेчदे की ग्रैंट मुझ कर ने के इसे यह जो है informal communication की अंदर आता है इसके अंदर कोई कोई नियम कानून काईदे नहीं होते तो इसे हम क्या कहते है ग्रैप वाइन कम्मिकेशन कहते है यानि कि बिखरा हुआ जो कम्मिकेशन है कभी किसी के पास बात चलेगी कभी किसी के पास कभी किसी के पास चलेगी तो इसे हम क्या कहते है ग्रैप वाइन कम्मिकेशन कहते है और इसमें से हमारे important type of communication और दोस्तों अगर आपको कोई भी किसी भी तरह की बात समझ में नहीं आई है तो वो आप हमसे post सकते हैं और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो प्लीज इस वीडियो को like कीजिए केमेंट कीजिए शेर कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लिजिए और घंटी का बटन जरूर दबाईए अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और घंटी का बटन जरूर दबाईए ताके आप हमारी आने वाली वीडियो को असानी से देख सके थैंक्यू दोस्तों